मित्रों प्रणाम मैं आपका साती ही आपका अचार्याश श्टेशन आपका स्वावब करता हूं चैनल को मानुद के का इटम तंत्र मंत्रवे यंत्र में वह हम आपका प्रदर से अखाल रखते रखते हैं कि आपने हम लोगों को इतना पसंद करा और हम लोगों को इस शीर्ष तरक पहुंचाया आपको पोटी को ली धन्यवाद अब मित्रो मैं आपके लिए लेकर आया हूँ एक बहुत अच्छा इस्तरी वशी करन मंत्र आप देखेंगे तो प्रसंद हो जाएंगे लेकिन उससे पहले जिन लोगों ने अभी तक वारे जन्म को सब्स्राइब कर लेंगे वो लोग देखें आप देखिए आपको दिख रा इस पर भी अगर आप क्लिक कर देते हैं तो आपको हमारे वीडियो सबसे पहले देखने को मिलेंगे तो अब जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ वो यह है कि आप किस प्रकार से इस्तरी को वशी करन में बांग सकेंगे बहुत ही अच्छा उपाय है देखें में इतनों सर् मंत्र ओम इन्ना चात्व विना स्षयताना मेरी शिकलवन अमगे के पास जाना उसे मेरे पास लाना ना लावै तो तेरी भेन भांजी पर तीन सौ तीन तलाक ओम इत्वरो यह देखिए यह एक शैटानी शैटान को आपसमें अपने दुश्में करेंगे और शैटान से अनका इसमें आपको प्रयोक कैसे करना है, वो बताता हूँ, जहां हमकी है, महां पर आप समझी गए होगे, अपनी प्रियसी, अपनी प्रयमिका या जिसको आफश्मे करना चाहते हैं, उसका नम लिखेंगे, लिखेंगे क्या, आपको बोलना है, उस नाम को चारण करना है, इतरहां और आप खाट होती है ये बान की नियिक दिय उसमर पैतयानेक हिस्से यहां पैल बिधर होते हैं उस हिस्से पर बैठकर वोबे बिल्कूल नग्न होके संपून नग्न होपर बैठ जाएं वो एक गुड की ले लें और 121 बार संपून नग्न होकर इस मंतर को उस गुड़ की देली पर पढ़कर उगे अर्था उस देली को इस मंत्र से अविमंत्र करें और उसके बाद उस गुड़ को खाट के नीचे रखकर राग्री में बहीं सो जा ऐसा करने से सुबह जब उठाएंगे आप उसके बाद नहाग होकर सबसे पहले गुड़ निकाले औ अवर बाल को में बाट देलिए ऐसा करने से आपको आपकी ध्रैसी जिसका प्रेम करते हैं या आपने जिसके नाम से ये किया है तो आपके बश्च में अवष्य आ जाएगी और दो जाएग्ट आ जाएगी अब आपको कैसा लगा हारा भाए है आप में शुचत करीगए वाद एक रहे करेके मतंत मंत रुएंत रुएंत वाकुछ अंचियान कहानिया इस सवा के लिए इत्रहाई में अपसे तब रहाई करूआ तब तक के लिए मात श्रुणी आपका खल्याव करें आपको फ़ता शुक्रा है वाकुल तर्णाब